Hello Friends, स्वागत है आपका स्टडी हैक चैनल पे। जैसा कि आपको पता है कि आज वीकेंड है और वीकेंड में मैं स्पेशल क्लासेस लाता हूँ। जो टॉपिक आप कमेंट करते हो कि सर मुझे इसमें दिक्कत आ रही है, इसके शॉर्ट ट्रिक निकालो, तो मैं उन टॉपिक पे लाता हूँ क्लास। तो आज मैं लाया हूँ Reasoning का एक टॉपिक है कैलेंडर, उस पर क्लास लाया हूँ क्योंकि बहुत लोगों को दिक्कत होती है कि सर कैसे हम सारे याद कर ले कोड की, लीप ईयर के लिए ये कोड याद कर लो, मंथ का वो कोड याद कर लो, अगर आपको किसी भी डेट का निकालना है तो आप ईयर लिखो, फिर उसके कोड लिखो, सेंचुरी कोड लिखो, तो बहुत सारी चीज़ें हो जाती है। इतनी चीज़ें कौन याद रखता है और एक छोटे से क्वेश्चन के लिए कैलेंडर के जो कि एक दो क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। तो यही सब बातों को अलग करते हुए मैं आपके लिए लाया हूँ जादुई ट्रिक, जिससे आप पाँच से दस सेकेंड में कोई भी क्वेश्चन हो हल कर लेंगे बड़ी आसानी से। एक बार आपको चीज़ें समझनी है, उसके बाद आपके लिए सारी चीज़ें आसान हो जाएंगी, सारे कोड्स भूल जाओगे, कोई भी कोड याद करने की जरूरत नहीं है। RAILWAY, NTPC, SSC, UPSI, जहां भी ये क्वेश्चन आते हैं कैलेंडर से रिलेटेड, आप आसानी से कर लोगे। इसके, इस क्लास के बाद आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। आप खुद में देखो कि बहुत ही इंप्रूव हो गया, फालतू का मैं वो सारे कोड्स याद कर रहा था, ठीक है। तो ये क्लास बहुत ही यूनिक होने वाली है, तो अंत तक बने रहे, ठीक है। तो क्लास शुरू करने से पहले हम जान ले पहले बेसिक चीज। अगर बेसिक चीज आपको क्लियर होगी तो सारे ट्रिक्स आपको आसानी से समझ में आएंगी, ठीक है। तो आपको जैसा पता है कि डेज कौन कौन से डेज होते हैं वीक में, ठीक है, तो ये सब चीजें आपको आता है, ठीक है। और आपको पता होगा कि एक वीक में कितने ऑड डे होते हैं, तो जीरो ऑड डे होते हैं, ठीक है। ऑड डे कौन कौन होते हैं, जो कि सात के बाद है, सात से विभाजित हो जाते हैं, वो ऑड डे नहीं होते, जो जो नहीं होते वो होते हैं, ठीक है। तो कोड आप ये याद रखना कि वन रहेगा तो उसको मंडे कह देंगे, दो को ट्यूसडे, थ्री को वेडनेसडे, फोर को थर्सडे, फाइव को फ्राइडे, सिक्स को सैटरडे, सेवन बोल लो या जीरो बोल लो, मैं मानूंगा कि जीरो ले लो, आप जीरो को संडे बोलोगे, ठीक है, जीरो से स्टार्ट करोगे तो ये कॉमन है, जीरो को संडे मानो, एक दो तीन चार पाँच छः, ठीक है। ये बस इतना चीज आपको याद रखना है और कुछ नहीं, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं। आपको पता होगा कि मंथ में कितने ऑड डे होते हैं, तो जो इकतीस दिन वाले होते हैं तो उसमें तीन ऑड डे होते हैं। तो कौन कौन से मंथ होते हैं, जनवरी, मार्च, मई, जुलाई, अगस्त, अक्टूबर, दिसंबर, ठीक है। अगर नॉर्मल ईयर हो फरवरी का तो उसमें जीरो ऑड डे होते हैं, अगर लीप ईयर आ जाए तो वन ऑड डेज होते हैं, ठीक है। और अप्रैल, जून, सितंबर, नवंबर, ये चार महीने इसमें कितने, तो दो ऑड डेज होते हैं। तो आपको ये चीज पता होगी, ठीक है। इकतीस दिन होगा तो अट्ठाईस सात से कट जाता है तो तीन बचता है, तो वही तीन ऑड डेज होंगे, ठीक है। तीस है तो दो होंगे, उनतीस है तो एक होंगे, अट्ठाईस है तो जीरो होंगे। तो ये चीज आपके लिए नॉर्मल है, ठीक है। आपको लीप ईयर भी निकालना आता है कि चार से जो ईयर डिविजिबल होगा वही लीप ईयर होगा। सेंचुरी की बात करें तो चार सौ से जो डिवाइड होगा वही लीप सेंचुरी हो गए, ठीक है। नॉर्मल ईयर में तीन सौ पैंसठ डेज होता है, ठीक है, fifty two weeks plus one days, और फरवरी अट्ठाईस का होता है। और बात कर ले लीप ईयर की, तो लीप ईयर में क्या होते हैं, थ्री सिक्सटी सिक्स डेज होते हैं, बावन week plus two days, two odd days हो जाते हैं, ठीक है। फरवरी जो होता है हमारा ट्वेंटी नाइन डेज का होता है, ठीक है।
फर्स्ट और लास्ट डे ईयर का क्या होगा? अगर नॉर्मल ईयर है तो हमारा फर्स्ट डे और लास्ट डे सेम होता है, ठीक है। नॉर्मल ईयर के लिए फर्स्ट डे बराबर लास्ट डे होता है, ठीक है। और बात करें लीप ईयर के लिए तो वन डे इंक्रीज हो जाता है। अगर मान लो कि फर्स्ट दिसंबर को मंडे था तो इकतीस फर्स्ट जनवरी को मंडे था तो इकतीस दिसंबर को क्या हो जाएगा, ट्यूसडे हो जाएगा, अगर लीप ईयर है तो, ठीक है। बस ये सब बेसिक चीज है जिसको आप ध्यान में रखना कि डायरेक्ट क्वेश्चन है तो आप कर पाओ, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं। आगे आप याद रखना कि सौ साल में कितने ऑड डेज आते हैं, ठीक है। तो सौ साल में अगर नॉर्मल सौ साल होंगे तो पांच ऑड डेज आते हैं, ठीक है। और बीच में अगर कहीं लीप आ गया, कोई लीप, ठीक है, लीप सेंचुरी आ गया, लीप ईयर आ गया, सेंचुरी आ जाए तो सिक्स ऑड डेज हो जाएंगे, ठीक है। और एक और चीज याद रखना कि हर चार सौ साल बाद कैलेंडर अपने आप को रिपीट करता है, ठीक है। तो चार सौ से जो डिविजिबल होने वाले सेंचुरी है, ठीक है, वहां से फिर से शुरुआत हो जाती है कैलेंडर की। तो हम इसी चीज का फायदा उठाएंगे, ये चार सौ जो है ना, इसी का फायदा उठाएंगे, ठीक है। कैसे उठाएंगे आगे मैं आपको बताता हूँ स्लाइड में, ठीक है। तो हम दो बेस ईयर मान के चलेंगे, ठीक है। एक तो हम मानेंगे नाइनटीन हंड्रेड को, ठीक है, और एक मान के चलेंगे टू थाउजेंड को। ये दो बेस ईयर है और प्लस वन और डेज दोनों में ले लेंगे एक्स्ट्रा, ठीक है। आपको बस इतनी चीजें याद रखनी है, ठीक है। अगर हमें दो हज़ार से पहले की निकालनी है तो उन्नीस सौ से कर लेंगे कंपेयर, ठीक है। अगर दो हज़ार के बाद की निकालनी है, जैसे कि दो हज़ार इक्कीस की, दो हज़ार तेईस की, तो ये दो हज़ार के बाद है, दो हज़ार एक की, तो ये यूज करेंगे। प्लस वन और डेज आपको रखना है, ठीक है। और उन्नीस सौ के बाद निकालना है, जैसे मान लो उन्नीस सौ सैंतालीस की निकालनी है, उन्नीस सौ पैंतालीस की निकालनी है या उन्नीस सौ पचास की निकालनी है, तो प्लस वन तो हम रखेंगे साथ में अपने ऑड डेज, ठीक है। और उसके बाद जो फॉलो करेगा रूल वो आगे मैं क्वेश्चन बता रहा हूँ वैसे करेगा। तो आप दो ईयर याद रखना, नाइनटीन हंड्रेड और टू थाउजेंड। टू थाउजेंड के बाद के लिए टू थाउजेंड यूज करना और नाइनटीन हंड्रेड के बाद के लिए, ठीक है, ये नाइनटीन हंड्रेड का यूज करना। बस इसी से आपके सारे क्वेश्चन हो जाएंगे, कोई भी एक्स्ट्रा नहीं, क्योंकि जो भी पूछेगा आपको इन्हीं सब ईयर से पूछेगा, ठीक है, और कहीं नहीं घुमाएगा। आपको मैं क्वेश्चन भी आगे करवाऊंगा, सब प्रीवियस ईयर में आए हुए हैं तो बहुत ईजी आते हैं, ठीक है। चलिए बात कर लेते हैं क्वेश्चन की। तो क्वेश्चन पूछा पहला क्वेश्चन कि अगर आज फ्राइडे है तो then what will be the day after three sixty three, ठीक है। चलिए दस सेकंड मिलेंगे आपको आंसर करना है, बहुत ईजी आप इसको कर सकते हो, ठीक है। मैं आपके साथ करता हूँ। थ्री सिक्सटी थ्री को डिवाइड करना है किससे, सेवन से, ठीक है। तो कितने बचेंगे हमारे रिमाइंडर, हमें वो लिखना है, ठीक है। टाइम अप हो गया, तो इसका जो रिमाइंडर बचेगा वो क्या आएगा, सिक्स, ठीक है। अगर सेवन आता, सेवन के बाद साइकिल रिपीट होता है, ठीक है, सेवन के बाद साइकिल जो होता है वीक का वो रिपीट होता है।
ठीक है, तो छः आ रहा है, मतलब कि फ्राइडे से एक पहले आ जाओ, तो कौन सा डे हो जाएगा, थर्सडे। ठीक है, और यही इसका राइट आंसर है। ठीक है, तो बड़ी आसानी से आप कर पा रहे हो, ये सब चीज ईजी है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे कह रहा है कि अगर आज सैटरडे है, if today is Saturday then when will it be Monday, तो मंडे कब होगा। ठीक है, आज यहाँ पे सैटरडे है तो पूछा मंडे कब होगा, तो सैटरडे के एक दिन बाद आएगा संडे। ठीक है, सैटरडे है, ये आ जाएगा संडे, उसके बाद आएगा मंडे। तो क्या हो गया, द ये हो जाएगा टुमारो और ये क्या हो जाएगा द डे आफ्टर टुमारो. ठीक है, तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा डी। ठीक है, चलिए आगे बात कर लेते हैं। अभी इजी इजी क्वेश्चन करो आप, ये सब भी आए हुए हैं, फिर मैं आपको टफ क्वेश्चन पे ले चलूंगा। ठीक है, आज अब जो क्वेश्चन पूछ रहा है वो कह रहा है कि if the day after eleventh of March is Thursday, मतलब क्या कह रहा है कि ट्वेल्थ मार्च को, ठीक है, दस सेकेंड आप जल्दी जल्दी करो। ट्वेल्थ मार्च को कौन सा डे है, तो थर्सडे है। और आपसे पूछा क्या है कि what will be the last day of the month. ठीक है, मार्च है तो इकतीस दिन का है। ठीक है, बारह तक हो गया, अगर इकतीस में से आप बारह घटा लो तो कितने डे बचेंगे, नाइनटीन। ठीक है, अगर नाइनटीन में आप और डेज देख लो, सात से डिवाइड कर लो, ठीक है, इसको, तो कितने आ जाएगा, रिमाइंडर कितना आ जाएगा, पाँच। तो पाँच आ रहा है, मतलब कि अभी हमारा थर्सडे था, ठीक है, थर्सडे से अगर सात होता तो साइकिल रिपीट होता, मतलब क्या करना है, थर्सडे से माइनस टू करना है। ठीक है, थर्सडे को कितना लिखते हैं हम, क्या लिखते हैं, थर्सडे को अगर आप लिखो तो क्या लिखते हो, संडे को जीरो लेते हो तो Monday one, Tuesday two, Wednesday three, Thursday चार। ठीक है, चार में से दो जाएगा तो क्या बचेगा, तीन। ठीक है, दो दिन पहले ले जाओ तो कौन सा डे आता है, वो आता है हमारा ट्यूसडे। ठीक है, तो यही इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, आप ऐसे कर लो तो आपको चीजें बहुत ही इजीली सॉल्व हो जाएंगी। ओके, चलिए नेक्स्ट की बात कर लेते हैं। हम आज क्वेश्चन के हेल्प से ही सीखेंगे सारा कुछ। ठीक है, कह रहा है if the day before yesterday was Monday, ठीक है, then what will it be the day after tomorrow. ठीक है, डे आफ्टर मतलब कि आज कौन सा डे है, ठीक है, बिफोर क्या था यस्टरडे, मतलब दो दिन पहले क्या था, मंडे था, तो आज कौन सा डे है, ये यहाँ पे मंडे था। ठीक है, तो इसके बाद एक डे आएगा क्या, ट्यूसडे। ठीक है, तो आज कौन सा डे है, वेंसडे। ठीक है, दस सेकेंड आपको, तो क्या मिल रहा है कि the day after tomorrow, tomorrow कौन सा हो जाएगा, थर्सडे, और उसके बाद कौन सा डे आ जाएगा, वो आ जाएगा फ्राइडे। ठीक है, तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा फ्राइडे। बड़ी आसानी से आप कर पा रहे होगे। तो कैलेंडर से इजी क्वेश्चन आते हैं, एक दो क्वेश्चन आते हैं जो कि टफ आते हैं, मैं उनको लास्ट में रखा हूँ ताकि आप उसको चीज़ों को आसानी से समझ लो। पहले बेसिक बेसिक बनाओगे तो आपको चीज़ें क्लियर होती चली जाएंगी, आपको मजा आता रहेगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट पूछा कि Republic Day of India was celebrated on Thursday in 2017, on which day it was celebrated in 2021। ठीक है, अगर अभी हमारा पंद्रह रिपब्लिक डे पूछा, छब्बीस जनवरी का पूछा, ठीक है, तो जो है थर्सडे को 2017 में हुआ, तो 21 में क्या आया, मतलब क्या है, 4 साल जा रहा है, तो 4 साल में एक लीप ईयर भी है, ठीक है, एक इसमें लीप ईयर भी है, तो कितना हो जाएगा, और डेज हमारा हो जाएंगे 5, ठीक है। और थर्सडे से 5 जाओ तो क्या होगा, अगर थर्सडे से तुम 7 जाते तो सेम थर्सडे आ जाता, ठीक है, साइकिल रिपीट हो जाती। अब यहीं पीछे किया था कि अगर पहले जाओगे तो क्या आएगा, जल्दी बताओ क्या आएगा, 2 पीछे जाओ तो कौन सा डे आ जाएगा, ट्यूसडे, ठीक है, ट्यूसडे फिर वेंसडे फिर थर्सडे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट आपको बताना है कि कौन सा लीप ईयर नहीं है। बहुत ही इजी क्वेश्चन है, 10 सेकेंड मिलेंगे, फटाफट बताइएगा। आपने कैलेंडर भी देखा होगा तो आपको पता होगा, ठीक है। तो चलिए इसे का टाइम अप हो गया। ये बहुत ही इजी क्वेश्चन था, तो 2021 लीप ईयर नहीं है। बाद बाकी 4 से डिविजिबल है, 72, 12, 12 ये सब डिविजिबल है, 21 डिविजिबल नहीं है, तो यही हमारा लीप ईयर नहीं है, ठीक है, नॉर्मल ईयर है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन करा है कि कितने लीप ईयर होंगे 800 साल में, ठीक है। अगर आपको आता है तो आप जल्दी जल्दी बनाओ, ठीक है। टाइमर मैं शुरू कर देता हूँ, नहीं तो उसके बाद मैं बताऊंगा, ठीक है। 10 सेकेंड देता हूँ आपको करने के लिए। आपको ये सब चीजें याद होनी चाहिए क्योंकि ये सब डायरेक्ट पूछता है क्वेश्चन। चलिए टाइम अप हो गया है, I hope आप लोगों ने सही आंसर कर दिया होगा। तो इसका जो सही आंसर है वो क्या है, 198 डेज, ठीक है। 198 होगा या वन, ये 198 नहीं होनी चाहिए, ठीक है। इसमें तो मुझे लग रहा है कि ये 192 होनी चाहिए क्योंकि 198 नहीं होगा, 192 होता है, ठीक है। इसको 192 बना लो। कैसे, हर 100 साल में 24 लीप होते हैं, ठीक है। और 800 साल का पूछा तो 24 गुने 8 कर लो, ठीक है। आठ चौक बत्तीस दो, आठ दूनी सोलह तीन उन्नीस, वन नाइन्टी टू होता है, ठीक है। वो 198 नहीं होगा, ये 192 होगा, ठीक है। आप इसको करेक्ट कर लेना, 192, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा कि the last day of century will not be. बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, शायद आप लोगों ने इसको किया होगा या नहीं भी किया होगा, तो मैं आज बता दूंगा इसको कैसे करना है। 10 सेकेंड देता हूँ, ट्राई कर लो आप, ठीक है। तुक्का ही मार लेना, कोई दिक्कत नहीं है। चलिए चलिए इसी के साथ टाइम अप हो गया। तो मैं बता दूं कि 100 साल में जो होता है, अभी पीछे बताया था कि 100 साल में कितने ऑड डेज होते हैं, 5 ऑड डेज होते हैं, ठीक है, 5 ऑड डेज होते हैं। और 5 को हम क्या बोलते हैं, 5 को हम बोलते हैं फ्राइडे, ठीक है, लास्ट डे फ्राइडे होगा। अगर आप बात कर लो 200 ईयर की तो क्या हो जाएगा, five into two ten, ten को अगर सेवन से डिवाइड करोगे तो कितने और डेज बचेंगे, थ्री। तो थ्री कौन सा डे होता है, थ्री हमारा होता है वेडनेसडे, ठीक है, वेडनेसडे होता है, ठीक है। तीन सौ बात कर लो, जब अगर तीन सौ हो जाएगा, ठीक है, तीन सौ साल हो जाएगा तो क्या करोगे आप, फाइव इंटू थ्री कर दोगे, ठीक है, तो कितना हो जाएगा, फाइव थ्री या फिफ्टीन, ठीक है। तो कितने और डेज बन जाएंगे, अगर आप देख पा रहे हो तो एक और डेज बनेगा, ठीक है। तो एक और डेज को क्या बोलते हैं, मंडे, ठीक है। और जब चार सौ ईयर होगा, अभी बताया कि चार सौ पे क्या होता है, रिपीट हो जाता है चीजें, तो क्या हो जाएगा इसमें कितने और डेज हो जाएंगे, जीरो। और जीरो किसके लिए कहते हैं हम, संडे के लिए, ठीक है, संडे के लिए कहते हैं। तो आप देख पा रहे होंगे कि कौन कौन से last day of a century कौन कौन से नहीं होंगे, ठीक है, कौन कौन से नहीं होंगे। तो ये सब होते हैं, फ्राइडे होंगे, वेडनेसडे होंगे, मंडे होंगे, संडे होंगे। कौन कौन से नहीं होंगे जो बच गए, ट्यूसडे नहीं होंगे, ठीक है, ट्यूसडे नहीं होगा, सैटरडे नहीं होगा, थर्सडे नहीं होगा, आप देख पा रहे हो यहाँ से। तो क्या होगा, इसका जो सही आंसर है वो होगा all of, all of the above answer, ठीक है। आप इसको निकाल सकते हो, सौ पे पांच और डेज होते हैं, दो सौ पे तीन होते हैं, तीन सौ पे एक होते हैं और चार सौ पे जीरो होते हैं, क्योंकि रिपीट हो जाता है कैलेंडर, ठीक है। तो आप ये चीज याद रखना है कि लास्ट डे किसी भी सेंचुरी का क्या क्या नहीं हो सकता है, ठीक है। तो ट्यूसडे नहीं हो सकता है, सैटरडे नहीं हो सकता और थर्सडे नहीं हो सकता है, ठीक है। अगर आप जब नेक्स्ट ईयर में जाते हो तो वो छह हो जाता है, लेकिन उसी साल का पूछा है लास्ट में तो पांच और डेज होता है, ठीक है। चीजों को आप याद रखना, ठीक है। एक पीडीएफ मिल जाएगी आपको, ठीक है, डिस्क्रिप्शन लिंक में होगी, आप पीडीएफ एक बार गो थ्रू कर लेना, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है देख लेते हैं। तो हमारा जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो कह रहा है कि what was the day on fifteenth August nineteen forty seven. अगर आप कर पाते हो, आपका जो आप जिस मेथड से करते हो आप उससे करो, ठीक है। मैं आपको दस सेकेंड दे रहा हूँ, आप ज़्यादा ले लो दस सेकेंड से ज़्यादा, ठीक है। फिर मैं बताऊंगा कि मैं कैसे करूंगा, मैंने जो आपको रूल बताया था उससे, ठीक है। चलिए दस सेकेंड और मैं इंतजार कर लेता हूँ, तब तक आप लोग करो। मैं कुछ लिख रहा हूँ कि मैंने कहीं पे आपको लिखा था चीज़ें, मैं वो चीज़ें लिख रहा हूँ, ठीक है। उन्नीस सौ के लिए मैंने क्या कहा था, प्लस वन और डे लिख लेना, ठीक है। तो अब हमें कितने का निकालना है, ठीक है, हमें कहाँ तक जाना है, ठीक है, उन्नीस सौ सैंतालीस का निकालना है ना, तो कितने मंथ तक जाएंगे, ठीक है, छियालीस तक जाएंगे, सैंतालीस का तो है ही, ठीक है। उन्नीस सौ से जो जा रहे हैं तो कब तक जाएंगे, छियालीस तक जाएंगे, ठीक है, छियालीस ईयर। सैंतालीस में जाएंगे तो आगे पूरा कंप्लीट नहीं हो रहा तो हम कंप्लीट ईयर तक जाएंगे तो वो होगा छियालीस, ठीक है, फोर्टी सिक्स ईयर। अब इसमें हम बात कर ले लीप ईयर कितने होंगे, ठीक, लीप हो जाएगा, आप इसको जब डिवाइड करोगे फोर से तो क्या आएगा, रिमाइंडर इलेवन आ जाएगा, ठीक है, ठीक है, इलेवन इसमें लीप ईयर हो जाएंगे, आप करके देख लेना, ठीक है।
इसमें जो हमारे आ जाएंगे लीप ईयर छियालीस में से वो इलेवन लीप ईयर आ जाएंगे, ठीक है। तो लीप ईयर के लिए हम कितने लिखते हैं, दो ऑड डे, ठीक है। लीप के लिए कितने लिखते हैं, दो ऑड डे लिखते हैं। तो हम क्या करेंगे कि इसमें से घटाएंगे नहीं, छियालीस प्लस ग्यारह कर देंगे तो कितना आ जाएगा, फिफ्टी सेवन। तो ये हमारा क्या हो जाएगा, ऑड डेज हो जाएगा। सिर्फ इसको फिर सेवन से डिवाइड कर देंगे तो कितने आ जाएगा, वन ऑड डे आ जाएगा, ठीक है। आप याद रखना, एक ये सेंचुरी के लिए ऑड डे था और एक यहाँ पे हमने इसको ऑड डे लिया, ठीक है। अब आ जाओ आप मंथ के लिए, ठीक है। जनवरी इकतीस महीने का होता है तो इसमें कितने, तीन ऑड डेज होते हैं, ठीक है। फरवरी अट्ठाईस का होगा, ठीक है, तो उसमें जीरो ऑड डेज होंगे। मार्च में थ्री हो जाएंगे, अप्रैल में दो हो जाएंगे, मई में तीन हो जाएंगे, ठीक है, जून में दो, जुलाई में तीन, और अगस्त पंद्रह तक जाना है। तो अगर सात से डिवाइड करो आप उसको तो कितना बचेगा, चौदह, सात दूनी चौदह, एक ऑड डेज बचेगा। तो इसको यहाँ पे लिख दो। और आप सबको जोड़ोगे तो इससे जो कुल ऑड डेज मिलेंगे वो कितने मिलेंगे, अगर आप ऑड डेज गिनो तो कितने कुल ऑड डेज मिलेंगे, इससे अगर कंप्लीट करके देखो, ऐड करके देखो, तो आपको जो मिलेंगे ऑड डेज वो मिलेंगे थ्री ऑड डेज, ठीक है। थ्री ऑड डेज ये हो गए, एक ऑड डेज यहाँ से आया फोर और एक ये आ गया फाइव। और फाइव किसका कोड है, अगर आप देख पा रहे हो तो फाइव हमने किसका कोड बताया था, आपको अभी बताया था कि फाइव होगा हमारा किसका कोड, फ्राइडे का, ठीक है। तो जो हमारा पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस है उसके दिन फ्राइडे आ रहा है, ठीक है। आप इस चीज को प्रैक्टिस में जब लाओगे, ठीक है, जब धीरे धीरे आप इस चीज को एक दो बार कर लोगे तो मैंने जो इतना चीज लिखा आपको लिखने की जरूरत नहीं होगी, आप सिर्फ माइंड में कैलकुलेट कर लोगे। छियालीस ईयर है, ग्यारह लीप ईयर है, ठीक है, फिफ्टी सेवन हुआ तो फिफ्टी सेवन सात से काटेंगे तो एक और डेज आ जाएगा। अब मंथ का आप काउंट कर लोगे कि मंथ में कहाँ कहाँ, जैसे कि यहाँ पे देख लो कि दो दो बन रहा है तो चार तीन सात ये चला गया, तीन तीन छः एक सात चला गया, तो कितने बचे, तीन बचे। तो तीन चार पाँच, और पाँच किसके लिए होता है, फ्राइडे के लिए होता है, ठीक है। तो डायरेक्ट आंसर कर पाओगे। यह आपने देख लिया नाइनटीन हंड्रेड से। चलिए इस क्वेश्चन को सॉल्व कीजिए। मैंने आपको बता रखा है कि आप क्या करो, आप अपने मेथड से करो जैसे आप करते हो, ठीक है। मैं दस सेकेंड से ज़्यादा देता हूँ, तब तक टाइमर चलने दो। और मैंने क्या बताया था आपको, अगर आपको याद हो कि मैंने बताया था कि टू थाउजेंड को बेस ईयर मान लेते हैं, ठीक है। सॉरी वहाँ पे मैंने गलती कर दी कि प्लस वन और डेट, तो वो उन्नीस सौ के लिए था, ठीक है। टू थाउजेंड के लिए प्लस वन नहीं होता है, ठीक है। आप वहाँ पे रेक्टिफाई कर लेना, मैंने नाइनटीन हंड्रेड के साथ टू थाउजेंड के लिए भी कर दिया, तो इसमें कोई प्लस और डेज नहीं करते, ठीक है। टू थाउजेंड को बेस ईयर मान लो, ठीक है। अगर हमें कहाँ तक जाना है, ठीक है, कहाँ तक, दो हज़ार तेईस के पंद्रह अगस्त तक जाना है, तो हमें कहाँ तक जाना पड़ेगा, बाईस तक कंप्लीट हो जाएगा ईयर, ठीक है। हमारा तेईस का हम फिर आगे तक देंगे क्योंकि तेईस पूरा कंप्लीट नहीं हुआ है। तो बाईस में कित, बाईस तो हमारे हो गए, ठीक ईयर। और इसमें अगर हम बात कर लें कि हमारा लीप ईयर कितना होगा, तो बाईस में आप देख पा रहे होगे यहाँ तक पाँच लीप ईयर हो जाएंगे, ठीक है। तो टोटल हो जाएगा सत्ताईस। तो ऑड डे की बात कर ले तो कितने आ जाएंगे इसमें ऑड डे, ऑड डेज हो जाएंगे हमारे सिक्स, ठीक है। देख पा रहे हो, सात से डिवाइड करोगे तो इक्कीस तक कट जाएगा और छः बच जाएगा ऑड डेज, ठीक है। अब आ जाओ मंथ में, ठीक है, तो तीन हो जाएगा जनवरी में, फरवरी में जीरो हो जाएगा, ठीक है, मार्च तीन, अप्रैल दो, मई तीन, ठीक है, अप्रैल मई जून जुलाई और अगस्त में चौदह दिन तक जाओ और फिफ्टीन डे जाओ तो एक और डे बचेगा, ठीक है। तो आप इसको अगर जोड़ोगे तो कितने और डेज हो जाएंगे, आप देख लो यहाँ पे चार तीन सात तीन, ठीक है, ये हो जाएंगे तीन तीन छः दो आठ, आठ तीन ग्यारह और तीन चौदह, ठीक है, चौदह डे बन गए। यहाँ से चौदह हो जा रहा है ना, तो ये पूरा पूरा कट जाएगा, तो कितने और डे बचेंगे अब देख पा रहे हो, तो यहाँ से ये बचेगा तीन और प्लस छः, तो कितने हो जाएंगे नौ, और नौ को अगर आप सात से डिवाइड करो तो कितने और डेज बचेंगे दो। और जैसा कि आपको पता है कि दो हमारा किसके लिए कोड होता है, जीरो फॉर संडे, ठीक है, संडे के लिए जीरो, वन फॉर मंडे और टू फॉर क्या होता है ट्यूसडे, ठीक है। तो हमारा जो राइट आंसर हो जाएगा इसके लिए हो जाएगा ट्यूसडे। अगर आपको लग रहा है कि हमारा ट्रिक काम नहीं कर रहा है तो आप इसको वेरीफाई भी कर सकते हो, ठीक है, कैलेंडर देख के भी कि पंद्रह अगस्त दो हज़ार तेईस को कौन सा डे आ रहा है, तो आप देख पा रहे हो कि ट्यूसडे ही आएगा, ठीक है। तो वहां पे आप एक जगह रेक्टिफाई कर लेना जहाँ पे मैंने नाइनटीन हंड्रेड के साथ प्लस वन बताया था ना, कि अगर नाइनटीन हंड्रेड हो रहा होगा, ठीक है, ठीक है, उन्नीस सौ वाले शताब्दी में प्लस वन करना था, वहाँ पे मैंने शायद टू थाउजेंड के साथ ही प्लस वन लगा दिया था, तो आप उसको सही कर लेना कि टू थाउजेंड के साथ प्लस वन नहीं लगेगा, ठीक है, टू थाउजेंड के साथ कुछ नहीं लगना है, जैसे जैसे ईयर जा रहा है वैसे वैसे चीज लगेगी, ठीक है। मैं आपको एक बार और समझा देता हूँ, ठीक है, मैं चीज़ों को क्लियर करके एक बार और समझा देता हूँ फिर से कि कैसे क्या करना है, ठीक है, आपसे हो पाएगा, आप आसानी से कर लोगे। एक बार और देख लो, चीज़ें आपके लिए बहुत ही आसान हो जाएंगी, ठीक है। एक बार और सीखने में कोई बुराई नहीं है, ठीक है। तो मैंने क्या कहा है, आप यहाँ देखो, वहाँ पे आप रेक्टिफाई कर लेना, ठीक है। वहाँ पे मैंने शायद इसके साथ ही प्लस वन लिख दिया था, प्लस वन और टू थाउजेंड को बेस ईयर मान लो, ठीक है, दो हज़ार से आगे जितने भी साल जा रहे हैं उसको बेस ईयर मान लो। अब हमें कहाँ तक जाना है, पंद्रह अगस्त तो दो हज़ार तेईस तक जाना है। तो ये मान, ये हमारा जो ईयर है दो हज़ार तेईस वो कंप्लीट नहीं हुआ, तो हम कहाँ तक कंप्लीट ईयर तक जाएंगे, बाईस तक, ठीक है। और मैं पाँच क्यों ऐड करता हूँ, अगर आप ऐसे भी डिवाइड करके जाओगे तो पाँच के लिए दस और डेज करोगे, ठीक है, पाँच लीप ईयर के लिए, तो सब बनी है कि पाँच यहाँ पे ही ऐड कर दो, तो पाँच आप निकाल लोगे कि पाँच लीप ईयर होते हैं, तो टोटल डेज हो जाएंगे सत्ताईस, ठीक है। अगर आप इसको सात से डिवाइड करोगे तो क्या होगा, सात ये इक्कीस, तो छः बच जाएंगे, तो कितने और डेज बन जाएंगे, सिक्स और डेज हो जाएंगे, ठीक है। और हम मंथ का निकाल लेते हैं, तो जनवरी में होते हैं तीन, फरवरी हो जाएगा अट्ठाईस डेज का, ठीक है, क्योंकि लीप ईयर है नहीं तो जीरो।
मार्च के लिए तीन, अप्रैल दो, मई के लिए तीन, ठीक है, जून के लिए दो, जुलाई के लिए तीन, और अगस्त में जब आप पंद्रह तक जाओगे, ठीक है, तो चौदह तक रिपीट हो जाता है, सात दूनी चौदह, तो एक और डेज बचता है, ठीक है। आप इसको ऐसे लिख लो, ठीक है। आप देख पा रहे हो कि ये क्या हो जाएगा, चार तीन सात, सात पे साइकिल रिपीट करता है तो इसको हम जीरो लिख सकते हैं और डेज, ठीक है। आप ये देख लो, तीन तीन छः और ये एक सात, ठीक है, तो ये मिलके भी कितने और डेज बना देंगे, तो जीरो, तो यहाँ से क्या बचा थ्री, और पहले से क्या था ये सिक्स था, तो टोटल हमारे पास कितने डेज आ जाएंगे, नाइन डेज, ठीक है। और नाइन को हम डिवाइड कर दें, ठीक है, नाइन को सेवन से डिवाइड कर देते हैं तो रिमाइंडर हमारा क्या बचता है, दो, ठीक है, तो यही ऑड डेज हो जाएंगे, ठीक है। और दो को हम क्या लिखते हैं, ठीक है, जीरो फॉर संडे है, ठीक है, वन फॉर मंडे है, तो टू फॉर क्या हो जाएगा, ट्यूसडे, ठीक है। तो हमारा जो राइट आंसर होगा वो होगा ट्यूसडे, ठीक है। तब इस चीज को याद रखना, अगर आपको नाइनटीन हंड्रेड के बाद जाना है, उन्नीस सौ सैंतालीस पूछ दिया, उन्नीस सौ अड़तालीस, उन्नीस सौ पचास, तो नाइनटीन हंड्रेड को बेस ईयर मानना और नाइनटीन हंड्रेड के साथ एक चीज जरूर रखना, ठीक है, नाइनटीन हंड्रेड के साथ प्लस वन एक रख लेना एक्स्ट्रा, ठीक है। ये चीज टू थाउजेंड के साथ नहीं करना है, ठीक है। वहां पे मैंने बाय मिस्टेक अगर लिख दिया होगा तब उसको रेक्टिफाई कर लेना, ठीक है। और टू थाउजेंड के बाद जो ईयर पूछा उसको टू थाउजेंड बेस ईयर मान लो, दो बेस ईयर आपको मानना है, नाइनटीन हंड्रेड और टू थाउजेंड, इसी पे सारे क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। नाइनटीन हंड्रेड के साथ प्लस वन एक्स्ट्रा लेके चलना है और टू थाउजेंड के साथ कोई प्लस वन एक्स्ट्रा नहीं लेके चलना है। जो हमारा कोड आएगा वही डे का कोड होगा, ठीक है, कोई भी चीज एक्स्ट्रा करना नहीं है आपको। अब ये सब चीज प्रैक्टिस कर लोगे तो आपको आसानी से, बड़ी ही आसानी से ये सब चीज आप कर पाओगे, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना ही। आज का क्लास आपको कैसा लगा, कैलेंडर सीखा आपने, क्या क्या सीखा, आप जरूर कमेंट में बताएं। अगर अच्छा लगा हो तो लाइक कर दे, चैनल को सब्सक्राइब कर दो, अपने दोस्तों में शेयर कर दे जिन्हें भी कैलेंडर के ट्रिक्स से ऊब गए होंगे कि बहुत सारे कोड याद करने पड़ते हैं, एक सौ पच्चीस, एक सौ चौवालीस वाले, ठीक है, फिर उनको शताब्दी के कोड याद करने पड़ते हैं, फिर उनको ये याद करना पड़ता है कि पीछे आप ईयर लिखो, फिर उसको सात से डिवाइड करो, जो रिमाइंडर या क्वोशेंट आएंगे उसको लिखो, फिर डे लिखो, फिर सबको जोड़ो, फिर निकालो, ठीक है, मंथ का कोड लिखो, शताब्दी का कोड लिखो, फिर सबको जोड़ो, फिर जो आ रहा है और डेज उसके हिसाब से दिया जाएगा। तो उससे आप बच जाओ। आपको दो चीज याद रखना है, नाइनटीन हंड्रेड के साथ प्लस वन और टू थाउजेंड के साथ कोई प्लस वन नहीं, ठीक है, और आगे बढ़ते चले जाओ, ठीक है। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।